और आज स्किन के सीरीज की फोट एपिसोड आपके लिए बहुत आदा स्पेशल होने वाली कि आपके हाथों पर इंकल्स पर्ति हैं ड्राइनस होती है फाइन लाइन्स होती है और आपके हाथ दिखने में खुबसूरत नहीं लगते टुम जरूरत हो मुझे को भी तुजरूरी तुम जरूरी नशेर पांके ये स्मूज सी क्रीन बन जाए आपको तूस्पून ऑलिवाइल चाहिए हेलो बीटिफुल दिस इस मीचा मुश्ताक वाकूम टू मैं यूटिप चैनल और वाकूम बेक टू अनधर मिनी व्लॉग दिनका अगाज हो चुके है और आज स्किन के सीरीज की फूर्थ एपिसोड आपके लिए बहुत अदर स्पेशल होने वाले क्यूंके मैं हाथों के कैसी क्रीम बनाओंगी अगर आपके हाथों पर इंकल्स पर्टी है ड्राइन होती है और आपके हाथ दिखने में खुबशूरत नहीं लगते तो आज की एपिसोड से आप भरपूर फाइदा उठा सकते हैं और अपने हाथों को बना सकते हैं खुबशूरत और चमकदार और साथ में आपको अलोवेरा जल चाहिए इन सब चीजों को अपने अच्छे से मिक्स करके इस कंटेनर में आपने डालकर सेव कर लेना है अगर आप लोग जाते कि आपके हाथ भी रिंकल्स प्रीव हो जाए और आपके हाथ खुबसूरत लगे तो इस क्रीम को आपने बना जाए और लास्ट में आपको अलोवेरा जल चाहिए अब आपने इनको अच्छे से मिक्स कर लेने इसको मिक्स करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा ताके यह स्मूज सी क्रीम बन जाए और जब तक मैं इसे मिक्स कर रहे हूँ आप लोग जल्दी से मेरे चैनल को सुब्सक्राब कर लें साथ लगे बैल आपको प्रेस कर लें ताके नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफकेशन आपको चटपर से मिलता रहे इसे कितनी तेर मिक्स किये लेकिन अभी ताथी जी क्रीम की शकल में नहीं आया है इसलिए इसे अच्छी तरह मिक्स करना है आपने अगर आप बोर होना नहीं चाते तो आप बदो बदी का लें अक्खा मीली जिदो कदी कदी मोका मीले जदो कदी कदी आय हाय मुझे आता नहीं लेकिन आप ऐसे गा सकते हैं ताकि आप बोर ना हो यह दो मिनट मेरे में साथ हो गय है और अब मैं आपको वाज़ा इसका पर आप दोनों हाथों में फर्क आपको वाज़ा नजर आ रहा होगा अब आपने स्क्रीम को किसी भी कंटेनर में डाल के सेव कर लेंए अब इसक्रीम को आप फिज में रख लें या अपने ड्रॉर पर रख लें जहां पर भी आप रखना चाहें रख सकते हैं आपने जितनी रखा भी हाथ होने उतनी रखा आपनी इसक्रीम को अपलाई करने दो मिनिट के लिए मसाज करने अब मैं बर्तन दोंगे उसके बाद भी स्क्रीम को यूज करूंगे और आप रिजल्ट एक ना जल्दी से आज़ाओ फिटर में चलते हैं इसारा तुमने आपर गंद किया हो बर्तन वागे दोने के बाद आपने अपने फ्रों को अच्छी तरह बाश कर लेएं और फिर अपने हाथों को ड्राइ कर लिए उसके बाद ये क्रीम आप अपने हाथों पर फिर से अप्लाई कर लिए और अब आप इस क्रीम को इस तरह से प्रीज में रख सकते हैं अगर आप इस क्रीम को सेवन डेज के लिए मसलसल यूज करते रहेंगे मतलब जब भी आपने हाथ दो इस क्रीम को यूज कर लिया तो आप अपने हाथों पर मजूद फाइन लाइन्स रिंकल्स और ड्राइनस को हमेशा कले खتم कर लेंगे हाथों को खुबसूरत बनाने वाली क्रीम बनाने के लिए आपकी जरा से भी लागत नहींगे और अगर आई तो 500 से कम आईगी क्योंकि अगर आपके पास वेजली नहीं है, अलोवेरा जेल नहीं है और ओलिव वाल नहीं है यह सारी चीज़े अगर आपने मार्केट से लेनी है तो यह आपको 5-600 में मिल जाएंगी और हल्दी हरकिसी के घर में मदूद होती है इन चीज़ों को मिक्स करके अपलाई करें और अपने हाथों को खुबसूरत बनाएं और साथ मुझे दी इजाज़त मुलाकातों कि इन्शालला नहीं आने वाली वीडियो में तब तक अपना है रखने मुझे दो हम इजाद रखने बाबाए